नमस्कार दोस्तों, धनसम पदा के इस नए वीडियो में आपका फिरे एक बार बहुत-बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम इंशोरंस सेक्टर के बहुत ही इंच्रेस्टिंग टॉपिक पर याने के फ्री लुक पिरेड और कुलिंग ओफ पिरेड क्या होता है इसके बारे में बात करने वाले हैं। फ्री लुक ओफ पिरेड या कुलिंग ओफ पिरेड क्या होता है? यह पिरेड कितने दिन के लिए होता है? फ्री लुक ओफ पिरेड पॉलिसी होडरों को क्यू दिया जाता है? और इसमें कितने चार्जिस लगते हैं? इन सारी बातों को इस वीडियो में हम जानते हैं. तो चल आदमी life insurance की या health insurance की policy अपने दोस्त, रिष्टेदार या किसी agent के कहने पर लेता है। उसका दोस्त या उसका agent उस particular policy के benefits उस आदमी को समझाता है। उसके बाद वह agent policy holder से form भरकर office में submit करता है और policy complete करता है। Policy complete होने के बाद policy के documents policy holder के पास आ जाते है। Policy documents में उस आदमी ने जो भी कोई policy ले ली है, उस policy की सारी terms और condition उस policy documents में छपी हुई रहती है। Policy holder ने तो policy purchase की है, policy के लिए पूरा amount भी उसने भरा हुआ है। लेकिन policy documents को पढ़ने के बाद उस policy holder को अगर यह समझ में आता है कि उसने जो policy purchase की है, वह policy उसके लिए फाइदे मन नहीं है। जिस आदमी ने भी उसे यह policy बताई है, समझा कर दी है, या policy लेते वक्त जिस किसी ने, agent ने या उसके दोस्त ने, उस policy holder को policy के benefits, terms and conditions जो भी बताए होंगे, वह terms, conditions and benefits policy documents में नहीं होते है। यानि के जिसने भी policy समझाई है, वो गलत टरिके से समझाई है, यह policy holder के जब ध्यान में आता है, तो वह policy holder यही policy free look of period में या cooling of period में बंद कर सकता है। अगर policy holder में किसी के दबाव में आकर policy निकाल ली हो, तो भी वह policy इस period में बंद कर सकता है। फ्री look of period या cooling of period कितने दिन के लिए होता है। पॉलिसी वापिस करने के लिए उस policy holder को policy के documents और एक application अपने insurance company को भेजने पड़ते है। उस application में उसको policy के terms and conditions मुझे मनजूर नहीं है, इस तरह का application लिग कर company को submit होता है, तभी यह application मनजूर होता है। अगर किसी policy holder ने free look of period में policy वापिस की हो, तो उसके लिए उसको कितने charges देने पड़ सकते है। वो पूरा amount insurance company को उस policy holder को वापिस करना पड़ता है। लेकिन insurance company कुछ छोटे-छोटे charges कट करके उस policy holder का पूरा amount policy holder को वापिस करता है। insurance company जो भी charges कट करती है, वो charges बहुती कम और nominal होते है। जैसे कि वह policy उस policy holder के पास कितने दिन रही हो उतने दिन का उसका risk cover insurance company डिटक करकर policy holder को पैसा वापिस करती है। उसके साथ ही policy के लिए लगी हुई stamp duty, policy भेजने के लिए लगे हुई postal और courier charges और policy को लगा हुआ GST company कट करके बचा हुआ सारा पैसा policy holder को वापिस करती है। तो दोस्तो, free look of period या cooling of period policy holder के हित में IRDA ने किया हुआ बहुत ही लापदायक और बहुत ही प्रसंसिनिय रूल है। इससे policy holder की हितों की सुरक्षा भी होती है और policy holder को policy लेते वक्त security भी मिल जाती है। अगर आपको दी हुए जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करे और अपने दोस्तों के उसाथ चेर करे और ऐसे ही informative वीडियो आप तक हमेशा पहुंचिती रहे। इसलिए अपने चैनल धनसंपदा को सब्सक्राइब भी करे। धन्यवाद।